अलो फ्रेंज टेक्टी दिप पर आप सब कस्वागत है तो आज मैं इस वीडियो पर अन्बॉक्सिंग रिवीव करने वाला हूँ नोक्या की एक सब टॉइन्टी स्मार्ट फोन की तो फ्रेंज आए बिना किसी देरी कि ये नोक्या की इस फोन को देख लेते हैं तो फ्रेंज नोक्या की ये स्मार्ट फोन को आप आगोस्त माहिने में मार्केट में देख सकते हो तो फ्रेंज नोक्या के इस फोन का आप स्पैकिंग बगरा देख सकते हो कैसे किया गया है जल्दी से इस phone का मैं unboxing कर लेता हूँ और इस phone को देखने से पहले मेरे चानल को subscribe करके bell icon को दबा देना नोक्या की इस phone का box open करते हैं यहाँ पर आपको नोक्या की XR20 smartphone देखने को मिल जाता है इसके साथ यहाँ पर एक SIM ejector pin देखने को मिलता है और side में एक box देखने को मिलता है इस box के अंदर आपको नोक्या की charger और type C cable देखने को मिलता है और इस box के अंदर आपको कुछ user manual देखने को मिलता है तो friends आएए अब इस smartphone का look बगरा देख लेता हूँ यह जो smartphone है यह phone black color and grenade gray color में आता है तो friends इस phone के अंदर आपको 5G network देखने को मिलता है और इस phone का मैं अगर wet की बात करूँ तो इसके जो wet है 248 gram और friends इस phone को नोक्या की तरफ से एक durable smartphone बनाया गया है इस phone के अंदर आपको IP68 water and dust resistant protection आपको इस phone के अंदर देखने को मिलता है नोक्या इस phone के जो durability और water resistant दिखा रहा है और friends इस phone का side में आपको यहां पर एक Google Assistant बटन देखने को मिलता है उपर में एक red बटन देखने को मिलता है और friends इहां पर आपको एक stream तर देखने को मिलता है इसके साथ इस side पर आपको इहां पर type C USB charging port देखने को मिलता है और 3.5mm एक jack देखने को मिलता है और right side में stereo speaker देखने को मिलता है इसके साथ phone की इस side पर आपको इहां पर Nokia की branding देखने को मिलता है और पीछे भी एक Nokia की branding देखने को मिलता है और फ्रेंट्स यह phone आप देख सकते हो, catchy normal design के साथ आता है और फ्रेंट्स इस phone का जो look बगरा है आप देख सकते हो, इसके पीछे आपको glass देखने को नहीं मिलता है इसी के साथ इस phone का अंदर आपको 6.67 inches का IPS LCD display देखने को मिलता है 20 is to 9 SEO के साथ और फ्रेंट्स इस phone के phone पर आपको Gorilla Glass Victus की protection देखने को मिलता है तो फ्रेंट्स आप देख सकते हो, इसे wall पर घसने के बाद भी इस पर कोई scratch बागरा देखने को नहीं मिलता है और फ्रेंट्स इस phone का मैं अगर सिम्टरे की बात करूँ तो इहां पर आप देख सकते हो, इसका सिम्टरे पर metallic frame दिया गया है और यह एक hybrid सिम्टरे है और फ्रेंट्स इस phone का मैं अगर OS की बात करूँ तो इस phone में आपको Android 11 के साथ Android One OS देखने को मिलता है नोक्या की कहना है कि इस phone के अंदर आपको 3 years तक OS देखने को मिलेगा और 4 years तक security patch देखने को मिलेगा और फ्रेंट्स इस phone का मैं अगर fingerprint sensor के बात करूँ तो इस phone का side में आपको fingerprint देखने को मिलता है जो कि आप देख सकते हो कितना fast है इसे के साथ फ्रेंट्स इस phone के अंदर आपको 6GB का RAM के साथ 128GB का internal storage देखने को मिलता है और फ्रेंट्स इस phone के अंदर आपको Snapdragon 480 5G पोसे साथ देखने को मिलता है इसे के साथ इस phone के अंदर आपको OctaCore का CPU and Adeno 619 GPU देखने को मिलता है इस phone का मैं अगर picture quality के बाद करूँ तो इस phone में आपको HD plus picture देखने को मिलता है आप देख सकते हो इस phone का मैं अगर gaming के बाद करूँ तो इस phone पे आप PUBG, Call of Duty, Free Fire जाएसा game भी आप खेल सकते हो इस phone का मैं अगर camera की बाद करूँ तो इस phone के अंदर आपको 48MP का camera के साथ 13MP Nokia branded camera देखने को मिलता है इसके साथ camera के अंदर आपको GPS lens देखने को मिलता है और GPS ब्रैंडिंग भी देखने को मिलता है और friends इस camera के साथ आपको यहाँ पर Dual LED flash देखने को मिलता है यहां पर मैं e-spawn से खिचा गया कुछ photos बागर आपको दिखाता हूँ यह photo e-spawn से normal mode पर खिचा गया है और यह जो photo अब देख रहे हूँ e-spawn का जो portrait mode है वहाँ से खिचा गया है यह जो photo अब देख रहे हूँ इस पर जो details है यह बहुत बढ़िया है और फ्रेंट्स फरेक photos के साथ आपको realistic feel देखने को मिलता है इसे के साथ फ्रेंट्स e-spawn के selfie में आपको 8MP का camera देखने को मिलता है और फ्रेंट्स e-spawn के camera पर आपको GS or Nokia की जो special feature है वो भी देखने को मिलता है और फ्रेंट्स e-spawn के अंदर आपको single sim, nano sim और hybrid dual sim, nano sim, dual standby के साथ देखने को मिलता है और फ्रेंट्स e-spawn कमाएकर battery के बात करूँ तो e-spawn के अंदर आपको 4630 image का non-newable battery देखने को मिलता है 18 watt fast charging के साथ, इसे के साथ e-spawn के अंदर आपको 15 watt wireless fast charging देखने को मिलता है तो फ्रेंट्स e-spawn कमाए अगर pricing के बात करूँ तो ये expect किया जा रहा है कि ये phone 40,000 के अंदर launch होगा तो फ्रेंट्स ये वीडियो एहीं पर खतम होता है, तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करके बेल आइकन को दबा देना और इस वीडियो का एक लाइक कर देना और फ्रेंट्स नो कहा कि ये एक सार 20 phone आप सबको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना